Hello friends, welcome to our channel MNP knowledge school. Financial year 2021-22 अब ख़त्म होने वाला है, बस दो दिन का समय बचा हुआ है। इस वीडियो में हम आपको ऐसे 10 कामों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपको 31 मार्च 2022 से पहले कर लेना चाहिए, जिससे कि आपको कोई नुकसान ना हो। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आइए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे चैनल पे कोई भी वीडियो आए उसको आप मिस ना करें। तो पहली चीज़ है आधार को पैन से लिंक करना। पैन कार्ड को आधार के साथ लिंक कराने की जो आखिरी तारीख है वो 31 मार्च है। पहले कई बार ये तारीख बढ़ चुकी है और इस बार भी उम्मीद है कि ये तारीख बढ़ेगी, लेकिन फिलहाल अभी तक इसकी कोई घोषणा नहीं हुई है। और अगर ये आगे नहीं बढ़ता है तो 31 मार्च तक जिनका भी जो पैन है आधार से लिंक नहीं होगा वो पैन अवैध यानी इनएक्टिव हो जाएगा। और अगर किसी व्यक्ति के पास एक्टिव पैन नंबर नहीं है तो बैंक आपकी आय पर 20% की दर से टीडीएस काटेगा। दूसरा है लेट और रिवाइज रिटर्न फाइल करने की जो आखिरी तारीख है वो 31 मार्च है। 2019-20 के लिए देर से या revised income tax return ITR दाखिल करने की जो आखिरी तारीख है वो 31 मार्च है। किसी वित्त वर्ष के लिए रिटर्न भरने की जो मूल समय सीमा जो है जब ख़त्म हो जाती है उसके बाद बिलेटेड रिटर्न फाइल किया जाता है। इसके लिए इनकम टैक्स पेयर को दस हज़ार रुपये पेनाल्टी भी देनी होती है। तो जिन जिन लोगों ने अभी भी अपना आईटीआर फाइल नहीं किया है 31 मार्च से पहले ज़रूर फाइल कर ले और आगे की समस्याओं से बचे रहें। तीसरा है स्टॉक्स और इक्विटी फंड से प्रॉफिट बुक करना। स्टॉक्स और इक्विटी ओरिएंटेड फंड पर एक लाख रुपए से ज़्यादा के लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स पर जो है अब टैक्स लगता है। और अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है तो आपके लिए एक लाख रुपए तक के लाभ पर टैक्स छूट का फायदा उठाने का ये आखिरी मौका है। 31 मार्च से पहले इस हिसाब से प्रॉफिट बुक करें कि टैक्स छूट का लाभ मिल जाए। अब करना क्या होगा आपको, देखिए इसके लिए आपको 31 मार्च से पहले उतने स्टॉक्स और इक्विटी फंड्स बेच देने चाहिए जितने पर एक लाख रुपए तक का लाभ मिल जाए। फिर इसी पैसे को आप अगले फाइनेंशियल ईयर में यानी अगले महीने से दोबारा इन्वेस्ट कर सकते हैं।
चौथा है इनकम टैक्स छूट जो है पाने के लिए, निवेश करने के लिए thirty first March last date है। अगर आप इनकम टैक्स छूट का फ़ायदा उठाना चाहते हैं, इनकम टैक्स के जो सेक्शंस होते हैं एट्टी सी, एट्टी डी के तहत कोई भी आप लाभ लेना चाहते हैं तो आप इन एक दो दिनों में कर लें। और अगर आप नहीं जानते हैं तो एट्टी सी के तहत डेढ़ लाख रुपए तक आप निवेश कर सकते हैं और आपको टैक्स में छूट मिल सकती है। आप पीपीएफ में कर सकते हैं, एनएससी खरीद सकते हैं, एलआईसी पॉलिसी करा सकते हैं, तमाम चीज़ें और भी हैं। एट्टी सी पे हमारे चैनल पे वीडियो उपलब्ध है, आप उसको भी देख सकते हैं। पांचवा है बैंक और डीमैट अकाउंट की केवाईसी। 31 मार्च 2022 तक डीमैट और बैंक अकाउंट धारकों को अपना केवाईसी अपडेट कराना जरूरी है। केवाईसी के तहत ग्राहकों से उसके पैन कार्ड, पता जैसे आधार, पासपोर्ट आदि को अपडेट कराने के लिए जो है बैंक जो है वो कहता है। और इसके साथ ही हाल का ही जो फोटोग्राफ होता है और अन्य जानकारी मांगी जाती है। और अगर आपका केवाईसी अपडेट नहीं है तो आपका बैंक खाता बंद कर दिया जाता है। अगर डीमैट अकाउंट की बात करें तो वहाँ अगर आपने केवाईसी नहीं कराया है तो डीमैट अकाउंट भी डीएक्टिवेट हो जाता है। तो डीमैट अकाउंट डीएक्टिवेट होने से क्या होगा, आप स्टॉक मार्केट में ट्रेड नहीं कर पाएंगे। अगर आपको किसी कंपनी का शेयर खरीदना भी है या आप खरीद भी लेते हैं तो उसको आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकेंगे, ठीक है। तो इसीलिए डीमैट अकाउंट में भी आप अपना केवाईसी अपडेट ज़रूर कर लें। और पीपीएफ, एनपीएस, सुकन्या जो अकाउंट होता है उसमें भी जो मिनिमम अमाउंट आपको इन खाताओं को एक्टिव रखने के लिए जमा करने की जो आखिरी तारीख है वो भी 31 मार्च है। अगर अभी तक आप भूल चुके हैं इस फाइनेंशियल ईयर में पैसा लगाना अपने पीपीएफ में, सुकन्या समृद्धि योजना में, एनपीएस में, तो यही समय है, कर डालिए। पीपीएफ में कम से कम पाँच सौ रुपये जमा होता है, सुकन्या समृद्धि योजना में कम से कम ढाई सौ रुपये जमा होता है, एनपीएस के टीयर वन अकाउंट में एक हज़ार रुपये जमा होता है कम से कम, और टीयर टू अकाउंट में ढाई सौ रुपये जमा होता है। और सातवीं बदलाव है छोटी बचत योजनाओं से बैंक अकाउंट को लिंक भी करना, यानी कि डाकघर की जो छोटी बचत स्कीमें हैं जैसे टाइम डिपॉजिट, सीनियर सिटीजन बचत की स्कीम जो भी हैं वगैरह वगैरह, जो मंथली स्कीम चलती हैं, इन सबको भी 31 मार्च तक बैंक के सेविंग अकाउंट से ज़रूर आप लिंक कर लें, क्योंकि 1 अप्रैल से इन योजनाओं का पैसा सेविंग खाते में ही अब मिलेगा, ठीक है। पोस्ट ऑफिस जाकर आप कैश में ब्याज का पैसा अब नहीं ले सकते हैं, यानी कि पोस्ट ऑफिस अकाउंट से भी आप अपना बैंक अकाउंट लिंक करिए। और पीएम किसान योजना के लिए ई के वाई सी करने का 31 मार्च लास्ट डेट था, लेकिन हाल फिलहाल की खबरें आई हैं इसको मई तक, संभवतः 22 मई तक जहां तक है खबरें आ रही हैं, बढ़ा दिया गया है। और पीएम किसान योजना में दो हज़ार रुपये जो है सरकार की तरफ से किसानों को मिलता है। पहले 31 मार्च तक ई के वाई सी करना जरूरी था, सर्वर में कुछ प्रॉब्लम थी, अब सरकार ने इसको बढ़ा दिया है।
फॉर्म जो बारह बी है, इसको भी जमा करने का जो लास्ट डेट जो है वो 31 मार्च है। फॉर्म बारह बी क्या होता है? अगर आपने एक अप्रैल 2021 के बाद नौकरी बदली है तो पुराने नौकरी से जो से जो टीडीएस आपका कटा होगा उसकी जानकारी फॉर्म ट्वेल्व बी में, बारह बी में भरी जाती है। उसके ज़रिए आप नई कंपनी को देते हैं। 31 मार्च तक फॉर्म बारह भी नहीं जमा किया तो कंपनी आपका ज़्यादा टीडीएस काट लेगी, आपको नुकसान होगा, तो इसको भी आप तुरंत कर लें। और आखिरी जो है ज़रूरी चीज़ वो है प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत लोग जो हैं वो सस्ते दामों पर जो है सरकार उनको घर उपलब्ध कराती है। ये एक स्कीम है। इसके तहत पहली बार घर खरीदने वालों को सरकार होम लोन के ब्याज में सब्सिडी की पेशकश कर रही है, जो अधिकतम दो लाख सड़सठ हज़ार रुपये तक की होती है। अलग-अलग आय वर्ग को अलग-अलग प्रतिशत जो है सब्सिडी दी जाती है। इस स्कीम का फ़ायदा 31 मार्च तक लिया जा सकता है। तो ये 10 महत्वपूर्ण जो है ज़रूरी काम 31 मार्च से पहले आप सब ज़रूर कर लें और परेशानी से बचे। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगले वीडियो में फिर हम आपसे मिलेंगे। नमस्कार।